हेलो दोस्तों, आप सबका apna classes में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे Etymology. Etymology का मतलब होता है शब्द विज्ञान, जिसको हम history of word, meaning of word, formation of word या ओरिजिन ऑफ वर्ड्स कह सकते हैं। Etymology का मतलब होता है एक शब्द से बहुत सारे शब्दों को बनाना। अब कैसे बनाएंगे हम, आज हम सीखेंगे कि एक शब्द से हजारों शब्द को कैसे बना सकते हैं सिर्फ prefix, suffix और root words के द्वारा। चलिए सबसे पहले देखते हैं रूट वर्ड और suffix prefix क्या होता है। तो एगोरा, एगोरा का मतलब होता है ओपन स्पेस। ये मीनिंग है, जो वर्ड दिया हुआ होगा, अगर कहीं भी ये वर्ड एक्वा लिखा होगा उसका ये मीनिंग है ओपन स्पेस। जैसे कि पायरो, पायरो अगर कहीं भी लिखा होगा उसका मतलब क्या होगा, फायर मतलब आग। कार्डिया, कार्डिया मतलब हार्ट मतलब दिल। मेनिया मतलब मैडनेस मतलब पागलपन। फोबी का मतलब होता है फियर, फियर मतलब डर। एक्वा मतलब होता है वाटर और हाइड्रो मतलब भी वाटर। डिप्सा मतलब होता है थर्स्ट, थर्स्ट का मतलब होता है प्यास। मेगा का मतलब होता है बिग या ग्रेट। ऑस्ट्रा का मतलब होता है लाइटेनिंग मतलब प्रकाश। ऑफिडियोस का मतलब होता है स्नेक, स्नेक मतलब सांप। नाइटस का मतलब होता है नाइट, नाइट मतलब रात। एक्रॉस का मतलब होता है हाइट। ट्रिस्केटका का मतलब होता है थर्टीन और क्लैप्टो का मतलब होता है टू स्टील। ये वो वर्ड्स हैं जिसका कुछ मीनिंग होता है। जैसे कि हम अभी तक पढ़ते आए हैं कि वाटर मतलब पानी होता है, लेकिन आज हम पढ़ेंगे कि पानी यानी वाटर जो होता है वो किसका मीनिंग होता है, यानी वो सिखाता है हमें रूट वर्ड। इस वर्ड्स को हमें ध्यान में रखना है कि किसका मतलब क्या होता है। अब इससे हम बहुत से वर्डों का निर्माण करेंगे, यानी बहुत से वर्ड बनाएंगे और हम बिना रटे उसको हम याद कर लेंगे। इसमें याद करने की जरूरत नहीं है, बस हमें root words याद होना चाहिए और वर्डों का चाहे कैसा भी वर्ड्स क्यों ना आ जाए हम उसका मीनिंग फटाक से बता देंगे, नहीं चुटकियों में बताएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं फॉर्मेशन ऑफ वर्ड्स। पहला वर्ड है आपके सामने पायरोमेनिया। पायरोमेनिया का मतलब क्या होता है, तो देखिए पायरो प्लस मेनिया दो रूट वर्ड से मिलकर बना हुआ है, पायरो प्लस मेनिया। पायरो का मतलब होता है फायर, मेनिया का मतलब होता है मैडनेस, यानी जो क्या हो, आग लगाने में पागल हो, यानी one who sets fire for thrill, यानी आग लगाने में आनंद, जिसको आग लगाने में आनंद आता होगा उसी को बोलते हैं पायरोमेनिया। नेक्स्ट है पायरोफोबिया। पायरोफोबिया दो रूट वर्ड से मिलकर बना हुआ है, पायरो प्लस फोबिया। पायरो का मतलब होता है फियर और फोबिया का मतलब होता है फायर, यानी फियर फ्रॉम फायर, यानी जिसको आग से डर लगता हो उसको हम बोलते हैं पायरोफोबिया हो गया है उसको। यानी देखिए हमें कोई भी वर्ड्स याद करने की जरूरत नहीं है। क्या हमें पायरोफोबिया का याद करने की जरूरत है? नहीं, सिर्फ हमें रूट वर्ड याद होना चाहिए। पायरो का मतलब होता है फियर, फोबिया का मतलब होता है फायर, यानी फियर फ्रॉम फायर, जो आग से डरता हो।
नेक्स्ट है हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया दो रूट वर्ड से मिलकर बना हुआ है, हाइड्रो प्लस फोबिया, यानी हाइड्रो का मतलब होता है वाटर, फोबिया का मतलब होता है फियर, यानी फियर फ्रॉम वाटर, जिसे पानी से डर लगता हो। यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। नेक्स्ट है हाइड्रोमेनिया। हाइड्रो प्लस मेनिया दो रूट वर्ड से मिलकर बना हुआ है। हाइड्रो का मतलब होता है वाटर, मेनिया का मतलब होता है मैडनेस यानी मैड। इसका मतलब ये हुआ कि मैडनेस फॉर वाटर, जो पानी के लिए पागल हो, उसको हम बोलते हैं हाइड्रोमेनिया। नेक्स्ट है डिप्सामेनियक। डिप्सामेनियक दो रूट वर्ड से मिलकर बना हुआ है, डिप्सा प्लस मेनिया, यानी डिप्सा का मतलब होता है ड्रिंक यानी थर्स्ट, या मेनिया का मतलब होता है मैडनेस, यानी इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, मैडनेस फॉर ड्रिंक, जो पीने के लिए पागल होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, मैडनेस फॉर ड्रिंक। नेक्स्ट है आपका क्लेप्टोमेनियक। क्लेप्टोमेनियक दो रूट वर्ड से मिलकर बना हुआ है, क्लेप्टो प्लस मेनिया। क्लेप्टो का मतलब होता है टू स्टील यानी चोरी, मेनिया का मतलब होता है मेड या मैडनेस यानी पागलपन, यानी इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, मेड फॉर स्टील या मैडनेस फॉर स्टील, यानी चोरी के लिए पागल, यानी कोई भी व्यक्ति अगर चोरी के लिए पागल होता है उसको हम बोलते हैं क्लेप्टोमेनियक हो गया है। नेक्स्ट है ओफियोफोबिया। ओफियोफोबिया दो रूट वर्ड से मिलकर बना हुआ है, ओफियो प्लस फोबिया। ओफियो का मतलब होता है स्नैक और फोबिया का मतलब होता है फियर। इसका मीनिंग होगा फियर फ्रॉम स्नैक। नेक्स्ट है नाइक्टोफोबिया। नाइक्टोफोबिया दो रूट वर्ड से मिलकर बना हुआ है, नाइक्टो प्लस फोबिया। नाइक्टो का मतलब होता है नाइट और फोबिया का मतलब होता है फियर। इसका टोटल मीनिंग हो जाएगा आपका फियर फ्रॉम नाइट, जिसको रात से डर लगता है उसको हम बोलते हैं नाइक्टोफोबिया। नेक्स्ट है ऑस्ट्रोफोबिया। ऑस्ट्रोफोबिया दो रूट वर्ड से मिलकर बना हुआ है, ऑस्ट्रो प्लस फोबिया। ऑस्ट्रो का मतलब होता है लाइटेनिंग और फोबिया का मतलब होता है फियर। इसका मीनिंग हुआ कि फियर फ्रॉम लाइटेनिंग, जिसको प्रकाश से डर लगता हो उसको हम बोलते हैं ऑस्ट्रोफोबिया। ऐसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको फर्स्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you for watching my video.